नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे तीन तरह के गुस्से, यानी कि एक ऐसा गुस्सा जो इंसान को मायूसियत की तरफ लेके जाता है, जिसे कहते हैं फ्रस्ट्रेशन। इंसान गुस्सा अपने अंदर ही अंदर घोटता रहता है, पीता रहता है। और दूसरे तरह का गुस्सा ऐसा होता है कि इंसान मरने मारने तक पे उतारू हो जाता है। और कई बार ऐसा गुस्सा होता है कि इंसान की डेली लाइफ में, यानी कि ये तीसरे तरह का गुस्सा होगा जो कि उसकी डेली लाइफ में उसके जीवन को प्रभावित करता है, उसके साथ संबंधी, उसके साथ के काम करने वाले लोग, उसकी सोशल लाइफ में इंसान वो गुस्से वाला जाना जाता है। तो देखिए, सबसे पहले बात तो ये होती है कि गुस्से का कारण, यानी कि गुस्से के कारण बहुत सारे होते हैं, पर मैं आपको कुछ योग के बारे में बताऊंगा। तो गुस्से के कारण अगर हम ग्रह स्थिति के अनुसार देखें, प्लेनेटरी पोजीशंस के अनुसार देखें, तो बहुत सारे कारण होते हैं, पर कुछ एक ऐसी कंडीशंस बन जाती हैं जिसमें इंसान फ्रस्ट्रेशन होके कुछ गलत कदम उठाना शुरू कर देता है। कई बार आपने देखा होगा कुछ लोग फ्रस्ट्रेशंस यानी कि depression या फिर कुछ ऐसी पारिवारिक स्थिति या फिर करियर लाइफ में स्थिति होने के बाद उसके दिमाग पर कुछ उल्टे सीधे असर पड़ने शुरू हो जाते हैं, जिसके कारण वो गलत रास्ते पर चलना शुरू हो जाता है। कई लोग तो सुसाइड कमिट करते हैं, कई लोग नशा करना शुरू कर देते हैं। बहुत से कारण होते हैं। घर में क्लेश होना शुरू हो जाता है, इंसान की मैरिड लाइफ और पर्सनल लाइफ काफ़ी बुरी तरीके से प्रभावित होना शुरू हो जाती है। प्रोफेशनल लाइफ की बात करें तो इंसान प्रोफेशनल लाइफ में भी वो सही ढंग से लोगों के साथ अपना व्यवहार नहीं रख पाता है। लोग उससे बात करने से कतराते हैं क्योंकि उसका व्यवहार ही ऐसा है जो कि दोस्ताना नहीं होता है। अगला गुस्सा ये इस तरह से होता है कि इंसान अपने अंदर ही अंदर सब चीज़ों को घोटता रहता है, यानी कि लोगों को जाहिर नहीं करता। अगर उसके अंदर गुस्सा है, किसी तरह की कोई परेशानी है, तो लोगों से उसका जिक्र नहीं करता है, उनके साथ वो शेयर नहीं करता है, जिसके कारण वो परेशानियाँ उसकी उसके अंदर ही रह जाती हैं, जिसे कहते हैं एक वॉल्केनो की तरह, एक ज्वालामुखी की तरह वो अपने अंदर ही अंदर उस गुस्से की आग में जलता रहता है। तो चलिए इन गुस्सों के बारे में समझते हैं और ग्रह स्थिति आपको मैं समझाता हूँ। और अगर मान लीजिए कि किसी की कुंडली में खाना नंबर एक यानी कि फर्स्ट हाउस में अगर सूर्य है, खाना नंबर चार यानी कि फोर्थ हाउस में अगर सूर्य है, या खाना नंबर पाँच में अगर किसी के सूर्य है, तब इस केस में इंसान के अंदर काफ़ी गुस्सा होता है, ये रोबीले स्वभाव का होता है। और मंगल का कहीं से भी सूर्य और मंगल का अगर संबंध बन जाए या फिर शनि और राहु का संबंध बन जाए कहीं पर भी कुंडली में, तब भी इंसान काफ़ी गुस्से वाला होता है। अब हम चर्चा करते हैं कि इंसान depression या फिर इस तरह से गलत स्टेप उठाने के लिए क्यों मजबूर हो जाता है जब भी उसके साथ कोई ऐसी आपदा या विपत्ति आती है, जब उसे डिसीजन सही ढंग से लेने चाहिए उस समय वो बेकाबू हो जाता है। वो कंडीशन बनती है जब खाना नंबर चार में बुध हो और शुक्र कहीं पर भी कुंडली में खराब हो रहा हो, जैसे खाना नंबर छः का हो या खाना नंबर आठ का हो, तब इस केस में व्यक्ति अपने सूझबूझ से काम नहीं ले पाता है, वो कहीं गलत डायरेक्शन पर भी चला जाता है। आपने देखे होंगे पारिवारिक कलेश हुए तो इंसान ने शराब पीना शुरू कर दी, मैरिड लाइफ में डिस्टर्बेंस हुई, इंसान ने शराब पीना शुरू कर दी, या कोई और नशे लेना शुरू कर दिए, या फिर कई बार मेडिकेटेड या फिर जिसे हम कहते हैं कि उसने सुसाइडल अटैम्प्ट करने की कोशिश करी कोई भी दवा या फिर कोई ऐसा पेस्टिसाइड पीने के बाद। तो ये सब चीज़ें होती हैं। अब बात करते हैं एक ऐसा गुस्सा जो कि एक मंदे शुक्र की निशानी होती है। अगर किसी की कुंडली में खाना नंबर छः यानी कि सिक्स्थ हाउस में अगर किसी के भी शुक्र है और वो मंदा है, कहीं पर भी सूर्य बुध का साथ में योग हो गया, बुध शुक्र को मदद ना पहुंचा पाया, तो शुक्र इस केस में काफ़ी मंदा हो जाएगा। या फिर खाना नंबर दो यानी कि सेकंड हाउस में भी अगर सूर्य आ जाता है और शुक्र खाना नंबर छः का हो जाता है, तब इस केस में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। इंसान के अंदर एक अकारण गुस्सा होता है, एक अंदर ही अंदर जिसे कहते हैं कि पूरी आग की खान होती है। ऐसे व्यक्ति कभी भी, ऐसे लोग जो है किसी भी समय किसी भी परिस्थिति को सही ढंग से हैंडल नहीं कर पाते हैं। इनको एक तरीके से अगर हम बात करें तो गुस्से में कुछ भी ये बोल जाते हैं या फिर कोई ऐसे स्टेप ले लेते हैं जिससे कि फिजिकल वायलेंस या, या फिर लड़ाई झगड़े होने शुरू हो जाएं। तो खाना नंबर छः के शुक्र के सही करने के उपाय मैं आपको बताता हूं। आप अपने पास एक चांदी की गोली रखिए, चांदी की गोली अपनी पॉकेट में ज़रूर रखिए। अगर आप पॉकेट में नहीं रख सकते तो गले में आप किसी चांदी के पिंजरे में बनवा के पहन सकते हैं। और आप कांसे की कटोरी में देसी घी भर के, गाय का घी भर के ज़रूर आप धर्म स्थान दान करते रहिए। और साथ ही साथ जब भी मौका मिले गाय और बछड़ा ये एक पीतल के बने हुए वर्ष में एक बार जरूर दान किया करें। अब खाना नंबर आठ के शुक्र के बात करें। खाना नंबर आठ का शुक्र एक ऐसा शुक्र होता है कि जिसके पास कोई पूछने ही ना जाए, ऐसा व्यक्ति जिसकी कोई वैल्यू ही ना हो और वो इसी बात से परेशान रहता हो कि मेरे पास सारी नॉलेज है, सब कुछ है, पर मुझे लोग वैल्यू नहीं देते हैं, मुझे सोशल लाइफ में इंपॉर्टेंस नहीं मिलती है, मुझे रिश्तेदारियों में इंपॉर्टेंस नहीं मिलती है, हम कहीं जाते हैं हमारी एक अच्छी पोजीशन है फिर भी हमें लोग पूछते नहीं हैं। मतलब ये सब कारण उसके दिमाग में एक अनजाने सी टेंशन क्रिएट करके रखते हैं और इंसान इसी बात से चिड़चिड़े स्वभाव का हो जाता है। चिड़चिड़ा स्वभाव, क्योंकि जो वो एक्सपेक्ट करता है लोगों से वो चीज़ें उससे मिल नहीं पाती हैं, वो व्यवहार उसको नहीं मिल पाता है। यही कारण होता है कि शुक्र खाना नंबर आठ का कई बार घर की जिसे कहते हैं ग्रह क्लेश की स्थितियां भी क्रिएट करता है, जो कि इंसान के अंदर बहुत सारी नेगेटिविटी का घर कर देती हैं। और ये नेगेटिविटी इंसान को कई बार नशे की तरफ भी लेके जाती है। आपने देखा होगा, खासकर इसी बात को लेके प्रॉब्लम शुरू होती है कि घर में मैरिड लाइफ की प्रॉब्लम्स हुई, गृह क्लेश हुआ, इंसान ने शराब पीना शुरू कर दी कि शाम को शराब पीकर घर पहुंचूंगा, आराम से खा पी के सो जाऊंगा, ना चिक चिक ना कुछ कुछ।
तो यही सब चीज़ें इंसान को आगे से आगे गलत चीज़ों में ढकेलती रहती हैं। शुक्र मंदा होगा तो वैवाहिक जीवन तो नॉर्मली ख़राब ही हो जाएगा और साथ ही साथ पैसे की बरकत नहीं होगी। जो पैसा होगा या तो वैवाहिक झंझटों में कहीं जाएगा या तो बीमारियों पे खर्च होगा। तो यहाँ पर शुक्र को सही रखने के लिए आपको 800 ग्राम गाजर या फिर जिमीकंद, जिसे हम सुरन भी बोलते हैं, ये ज़रूर वर्ष में आठ शुक्रवार लगातार आप धर्म स्थान में दान करते रहें। और ऐसे केस में आपको काली गाय की सेवा करनी है और वर्ष में एक बार ज़रूर आप गाय बछड़े का दान करें। ये भी धातु से बनी हुई गाय बछड़ा है, ये आप ज़रूर धर्म स्थान में दान करें। और गाय को, काली गाय को खासकर आप आटे का पेड़ा, चने की दाल डाल के देते रहें। अब कई कारण होते हैं फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स या फिर घर की प्रॉब्लम्स, जिसे हम कहते हैं कि आपके काम ना बन रहे हो, आपके अंदर एक झुंझलाहट सी बनी रहती है, आप कभी भी किसी के साथ सही ढंग से डील नहीं करते हैं। कारण क्या होते हैं? कारण सबसे पहले आते हैं फाइनेंशियल, फैमिली के प्रॉब्लम्स। अगर आपकी ऐसी डिस्टर्बेंसेस हैं या फिर आपको नींद ढंग से नहीं आती, जब नींद ही ढंग से नहीं आएगी तो इंसान कैसे अपने खिलखिलाते मन से लोगों से बात करेगा? वो एक ऐसा बना हुआ चेहरा लेके बात करेगा, लोग बात करने का ही मन नहीं करेंगे उससे। तो अपने मन को सही रखने के लिए खाना नंबर 12 की अगर हम बात करें, जो कि आपका साउथ ईस्ट कॉर्नर है, इसको ज़रूर साफ रखें। साफ रखने का मतलब यह है यहाँ पे गंदगी ना जमा होने दें, छत को अपने साफ रखें। और साउथ ईस्ट का जो भी कॉर्नर है वहाँ पर कोई बिजली का सामान, कोई चमड़े का सामान और ख़राब इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान ज़रूर ये यहाँ से हटाएं और यहाँ पे इकट्ठा ना होने दें, क्योंकि ये आपका खाना नंबर 12 है, ट्वेल्थ हाउस है और इसको आपने सही रख लिया तो आपकी नींद सही होगी। जब नींद सही होगी तो आप एक फ्रेश मूड से उठेंगे। अपने मूड को सही रखना बहुत ज़रूरी है। और इसके बाद हम बात करें फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, क्योंकि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी एक इंसान के अंदर गुस्से का कारण बन जाती है, एक चिड़चिड़ाहट का कारण बन जाती है, एक फ्रस्ट्रेशन का कारण बन जाती है कि सब लोग इतने अच्छे जी रहे हैं, हमारे साथ ही क्यों ये स्ट्रगल हो रहे हैं। तो आपको नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर को ज़रूर अपने अच्छा रखना है। अगर आप यहाँ पर कोई पीतल से बने हुए या चांदी से बने हुए घोड़े के स्टैचू यहाँ पे रखते हैं तो आपका खाना नंबर दो एक्टिवेट रहता है, यहाँ पर पॉजिटिव एनर्जी का वास होता है, आपकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स से काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है। और इस पोर्शन को भी आपने साफ रखना है क्योंकि ये नॉर्थ वेस्ट का कॉर्नर है। नॉर्थ वेस्ट के कॉर्नर को हमने साफ रखा तो हमने खाना नंबर दो को सही कर लिया, जो कि हमारी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। तो यही छोटी छोटी करेक्शंस और इनर सेल्फ करेक्शंस हम करके अपने आप को कई तरह के गुस्से और फ्रस्ट्रेशन से बचाव करके रख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।